नमस्कार दोस्तों मैं रेश गोस्वामी स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल प्रोफेशनल स्किल्स पर आज फिर मैं आपके सामने लेकर आया हूं अपना नया यूट्यूब वीडियो जिसका टोपिक है एनलेशीज क्वान्टिटी मेजरमेंट यह जो टो उसका एस्टिमेट कैसे बनता है उसके बारे में आपको इस टोपिक में बताया जाएगा तो यह बहुत ही इंपोर्टेंट टोपिक है इसमें आप सीखेंगे क्या सीखेंगे कि मालो कोई भी प्रोजेक्ट है आप जहां पे फीटिंग करने के लिए जा रहे हैं वहां पे लगेंगी और कौन्सी कोन्सी है आइटमे है जो दगेंगी एक पूरा इनिस्याल जो प्रोजेक्ट हम स्टार्ट करते हैं मालो कोई 50 गज का कोई गर्ब ना रहा यार okayos का घरवनार आ उसमें कितनी आइटमें और क्या क्या लगेंगी और उनकी कितनी नी कुई इतने मातरा लगेगी इसके बारे में जोँ टोपिक है उसके बारे में आपको बताया जाएगा सबद से पहले जब हम कोई भी AI करते हैं माल कोई घर बना रहा है उससे पहले क्या करता ये सोच ये मैं बनाना बदाना है उसका नक्स आपरोब कराएगा उसके बाद जो सोचेगा कितने कमरें बनाने हैं कितने बातरूम होगे कितने किशन होंगे summary होगा सट्रामी होगा।।। अध्य प्रतोभ जान के उइसे पताएगा वो उसके अलग-अलग rate पूछ सकते हैं और इस तरह से comparative statement बन जाएगी और जो पूरा material लगेगा उसका हमें एक estimate मिल जाएगा कि उस जगह पे इस material का क्या rate है दूसरी जगह पर इस material का क्या rate है तो हम इस तरह से अपना material select कर सकते हैं कम rate कहां पे है comparative statement हम बना सकते हैं तीन चार जगह पूछके उसके रेट हम कनफर्म कर सकते हैं इस तरह से एक एस्टिमेट है जब वो बन जाता है कोई भी मान लो अगर कोई पचास गज का कोई घर बनाना चाहे उसमें जो प्लंबिंग मैटिरियल और लेबर का खर्चा है जो वो एक जो बात्रूम है और बात्रूम पे 15,000 रुपे का खर्चा आता है और अगर सोग गज का बना रहा है कोई उमकान तो उसमें क्या करता है उसकी जो क्वांटिटी उसको डबल कर देते हैं और इस तरह से उसका जो रेट है वो भी डबल हो जाएगा और इस तरह जो मानलो कोई खर्चा है पचास गज का कोई मकान बना रहा है उस पे जो अगर मानलो वो चार जार चार लाख रुपे खर्च कर रहा है तो दस परसेंट तो प्लंबिंग का कर्चा और लेवर रहेगी उसमें दस चार लाख का दस परसेंट मतलब चारिस जार रुपे उसके मैटीरियल और लेवर पे लगेंगे अगर वो मानलो सोगज का मकान है कोई उस पे आठ लाख रुपे लगा रहा है तो क्या होगा उसमें आठ लाग का दस परसेंट असी अजार उपए उसका प्लंबिंग पे मैटिरियल पे प्लंबिंग के मैटिरियल और लेबर पे खर्चा आएगा अगर मतलब ग्राउंड फ्लोर का है ये अगर कोई फ्लोर बना रहा है साथ में तो इसमें 20% हम लेश जो मालो 40,000 है उसमें से 40,000 का पांच से लेके 20% तक डिड़क्शन कर देते हैं तो इस तरह से अगर 40,000 का 20% लगा ले हम तो 8,000 रुपए और उसमें से कम हो जाएंगे तो इस तरह से एक एस्टिमेट रफ कोश्ट एस्टिम आपको कौन सी कौन सी मैटिरियल है क्या क्या लगेगा अगर कोई मालो 50 गज का मकान मना रहा है उसके अंदर बाथरूम और फिटिंग बाथरूम की फिटिंग कीचन और जो रेन वाटर का होता है ड्रेन ओफ का उसमें क्या-क्या आइट में लगती है सबसे पहले पीवी सी पाइप जो चार इन्ची पीवी सी पाइप है 802 फिट की रिक्वारएरमेंट रहेगी 803 फिट जो पाइप है व Hampshire हो एक 10 गर्मे में 44 पाइप पीवी सी का लगेगा थीन इन्ची पीवी सी पाइप चास फिट लगेगा पीवी पीवीची पीट्रेप है जो वो चार नंबर लगेंगे और फ्लोर टैप है फ्लोर ट्रेप है वो भी चार नंबर लगेंगे पीवीची टी है चार इंच के टी के जो त्री डाया होते हैं तीन साइड होते हैं त्री डायेक्शन में होता है टी चार इंटू चार इंटू चार जो पीवीची टी है छे नंबर पीवीची टी लगेंगे और ऐसे ही जो पीवीची टी तीन इंची है वो दो नंबर लगेंगे पीवीची एलबो है चार इंच के दो नंबर लगेंगे और पीवीची एलबो है तीन इंच का वो दो नंबर लगेंगे रिडियोसर है चार इंच जहां पर स्टोप करना हो पाणी को रोकना हो अद्धा इंची जो प्लग है या कैप है बीस नंबर यूज होंगे सॉल्वेंट है जो सॉल्वेंट जो चिपकाने के लिए काम आता है पीवीची की फेटिंग को एक लिटर लगेगा उसके बाद वाटर मेटर है वाटर की क्वानिटिटी को मेजर करने के लिए एक वाटर मेटर लगेगा उसके बाद मोनोब्लोक पंप है जैसे हाइट पे पानी स्टोर करने के लिए पानी पहुंचाना तो वन हाफ हार्स पावर का जो मोनोब्लोक पंप है वो सहीएगा उसके बाद है जो एंडियन वाटर या European water closet requirement का इसाब से एक एक नंबर लगेंगे सिश्टर न है जो low down सिश्टर नोते हैं जो 10 लीटर कपैस्टी का एक नंबर लगेगा उसके बाद है वासवेशिन with bracket one number steel sink one number PVC overhead जो पाणी का स्टोर करने के लिए छत पे पाणी की टंकियां रखे जाती है वो एक नंबर 500 लीटर कपैस्टी का अगर जैदा रखना चाहे तो requirement का इसाब से कोई अजार लीटर कपैस्टी का भी रख सकता है cpvc pipe है एक इंची soffit पोना इंची pipe soffit cpvc की cpvc boost अधा पोना के 10 नंबर और elbow है एक इंची 20 नंबर पोना इंची है जो elbow वो 30 नंबर टी है पोना इंची 15 नंबर उसके बाद एक इंची है जो टी वो पांच नंबर सोकेट है जो पोना इंची वो 15 नंबर और MT है पोना इंची 6 नंबर इस तरह से अगे हैं जो राइटम है cpvc solvent है 200 ग्राम solvent सेगा हमें और union है जो एक इंची 4 नंबर वाइट लेड है सफेदा बोलते हैं जिसको वह 500 ग्राम और सी आई ग्रीटिंग्स ग्रीटिंग्स होती है कास्ट आइरन की जाली होती है जातों में लगती है ताकि जो उपर के वर्सा के पाणी के साथ कोई कचरा ना है चार नंबर स्टील की है जो ग्रीटिंग्स अगे शवर बोडी को टूंती होती है शुट बोडी ऌडी फाइव नंबर और सीवी पी उन्सील्ड एग एक नंबर बालावाब में याndल वालौ ब्लयाइए फूम इस नंबर सीपी वेश्ट कपलिंग एक नंबर और क्याना है PVC connection दो नंबर long body cock है जो तुंटियां होती है छे नंबर CP nipple है एक नंबर pillar cock है एक नंबर उसके बाद PVC waste pipe है टू नंबर ब्राश्टी है पोना अदा की दस नंबर elbow है दस नंबर MTA है पोना अदा की दस नंबर FTA दस नंबर MTA एक इंची छे नंबर और tank nipple है दो नंबर tank nipple लगेंगे टावल रिंग है तू नंबर और एक जो वासबेशिन के उपर सिसा लगाते हैं फेस देखने के लिए एक नंबर तो यह सारी आइटमें हैं जो एक plumber को किसी भी नई project को लगाने के लिए यूज़ करनी होती है इन सारी आइटमों का एक plumber को पता होना चाहिए तब ही वह को analysis करके वह अपना ले आएगा इस तरह से यह पूरा प्रोजेक्ट है जो आप असानी से complete कर सके देए जो important topic है आपको इसका पता आना सी है कौन कौन से fitting यूज़ करते हैं क्यों आपने जो plumber का course किया उसके बाद नई project भी आपने start करने है तो पूरी जो list है वो आपको बताओने सी है screenshot आप लेना चाहिए तो इसका ले सकते है important topic है कोई नहीं बताएगा आपको general topic है जहां जाएंगे सभी पूछेंगे क्या लगेगा समान बताओ तो ये समान है दोस्तो जो आप एक पूरे project में लगाते हैं इससे इतनी जैदा list पूरी detail में आप को कहीं भी नहीं मिलेगी तो कैसा लगा आपको आज का topic जरूर बताएं comment में अगर कोई query हो तो आप जरूर पूछें और update के लिए notification bell icon जरूर प्रेस करें video आपको अगर अच्छा लगा हो तो ही like करें वरना like करने की जरूर नहीं है तो channel को subscribe जरूर कर दें thank you दोस्तों पू झाल